नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। ugcnet/JRF 2022 इतिहास प्रैक्टिस सेट तीन सौ चौरानवे में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है यूजीसी नेट इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ, तो वहाँ से भी आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित विदेशी यात्रियों में से किसने भारत के हीरे, भारत के हीरो और हीरे की खा-, खदानों की विस्तृत रूप से चर्चा की है? तो भारत के हीरो और हीरे की खदानों की विस्तृत रूप से चर्चा की है, उस विदेशी यात्री का नाम बताना है। ऑप्शन दिया है फांसवा बर्नियर या जिया बैप्टिस्ट ट्रेवनियर या जया द थेवेनो या एबे थर्मेलेमी कारे। तो इसमें आपका राइट आंसर बी वाला होगा, ट्रेवेनियर, यानी जया बैप्टिस्ट ट्रेवेनियर। इसने जो है भारत में जो हीरो हैं और हीरे के जो खदानें हैं उसके बारे में विस्तृत चर्चा किया है। तो बी इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त घटनाओं का सही कालानुक्रम है, ये पूछा जा रहा है। सही कालानुक्रम है दिया है इसमें, भारत के किसी राज्य में सर्वप्रथम लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई साम्यवादी दल की सरकार ये कब बनी थी? तो इसका डेट अगर देखेंगे तो उन्नीस सौ सत्तावन से उनसठ, सत्तावन से उनसठ तक। दूसरा दिया है, भारत का उस समय का सबसे बड़ा bank Imperial Bank of India, जिसका नाम बदलकर भारतीय स्टेट बैंक रखा गया, तो ये रखा गया था कब? उन्नीस सौ पचपन में। तीसरा दिया है, एयर इंडिया का राष्ट्रीयकरण किया गया और यह राष्ट्रीय वाहक बन गया, तो इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था उन्नीस सौ तिरपन में। कब किया गया था? उन्नीस सौ तिरपन में। गोवा स्वतंत्र भारत का अंग बना, तो ये बना था कब? उन्नीस सौ सत्तासी में। इस डेट से आप क्रम बैठा सकते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। बी वाला क्रम आपका सही क्रम में बैठता है।
क्वेश्चन नंबर तीन है, स्वतंत्र भारत में भूमि सुधारों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है पूछा जा रहा है। दिया है ए ऑप्शन इसमें, हदबंदी कानून पारिवारिक जोत पर केंद्रित थे, न कि व्यक्तिगत जोत पर। ये तो कथन गलत है, सही नहीं है। बी ऑप्शन है, भूमि सुधारों का प्रमुख उद्देश्य सभी भूमिहीनों को कृषि भूमि प्रदान करना। तो इसमें बी वाला ही ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा, बी सही है इसमें। क्वेश्चन नंबर चार है, चार्टर एक्ट 1813 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस पर विचार करना है और कौन सा इसमें कूट आपका जो है कथन सही है। पहला ऑप्शन देखिए दिया है, इसने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार एकाधिक एकाधिपत्य को और चाय का व्यापार तथा चीन के साथ व्यापार को छोड़कर समाप्त कर दिया, ये तो सही है। दूसरा दिया, इसने कंपनी द्वारा अधिकार में लिए गए भारतीय राज क्षेत्रों पर ब्रिटिश राज यानी क्राउन की प्रभुसत्ता को सुदृढ़ कर दिया, ये भी सही है। तीसरा दिया, भारत का राजस्व अब ब्रिटिश संसद के नियंत्रण में आ गया था, ये गलत है। भारत का राजस्व अब ब्रिटिश संसद के नियंत्रण में नहीं था। तो इसमें एक और दो ही जो है आपका कोट सही होगा युग्म। तो इसमें आपका राइट आंसर ए वाला सही होगा, एक और दो इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ आंदोलन संगठन का नाम है, एक तरफ नायक या लीडर का। तो महात्मा गांधी सारे भारतीय अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी लीग, इसमें से कौन सा सम्मिलित युग में ये पूछा जा रहा है। तो अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी लीग, इसके नायक थे महात्मा गांधी, तो सही सुमेलित हैं। दूसरा दिया है अखिल भारतीय किसान सभा, स्वामी सहजानंद सरस्वती, ये भी सही सुमेलित है। और तीसरा है आत्मसम्मान आंदोलन, तो ई वी रामास्वामी नायकर, ये भी सुमेलित है। यानी कि इसमें आपका तीनों सही सुमेलित हैं। सुमेलित पूछा है, सही सुमेलित, इसमें आपका राइट आंसर डी हो जाएगा, एक दो तीन इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर छः पर आते हैं, निम्नलिखित में से किस कारण से भारत में बीसवीं शताब्दी के आरंभ में नील की खेती का हास्य हुआ? दिया है नील के उत्पादकों के अत्याचारी आचरण के प्रति काश्तकारों का विरोध, ये सही है इसमें, यही आपका ऑप्शन होगा सही, राइट आंसर इसका ये होगा। क्वेश्चन नंबर सात पर आते हैं, वेलेजली ने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस लिए की थी?
यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वेलेजली ने जो है कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस लिए की थी? ऑप्शन दिया है उसे लंदन में स्थित बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने ऐसा करने के लिए कहा था, तो ये तो गलत है, इसके लिए नहीं था। बी ऑप्शन दिया है वह भारत में प्राच्य ज्ञान के प्रति अभिरुचि पुनः जागृत करना चाहता था, ये भी गलत है। सी ऑप्शन दिया है वह विलियम कैरी तथा उसके सहयोगियों को रोजगार प्रदान करना चाहता था, ये भी गलत है। डी ऑप्शन है वह ब्रिटिश नागरिकों को भारत में प्रशासन हेतु प्रशिक्षित करना चाहता था। यही इसमें आपका राइट आंसर डी हो जाएगा। वेलेजली ने जो कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी उसका मुख्य उद्देश्य यही था कि जो ब्रिटिश नागरिक हैं भारत में प्रशासन हेतु उनको प्रशिक्षित किया जा सके। क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, दिया है अस्पृश्य समुदाय के लोगों को लक्षित कर लक्षित कर प्रथम मासिक पत्रिका बिटाल विध्वंसक किसके द्वारा प्रकाशित की गई थी? दिया है गोपाल बाबा वलंगकर या ज्योतिबा फुले या मोहनदास करमचंद गांधी या भीमराव जी अंबेडकर। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, गोपाल बाबा वलंगकर। तो ए इसमें राइट आंसर होगा गोपाल बाबा वलंगकर। क्वेश्चन नंबर नौ पर आते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और इसमें कौन सा आपका सही है। दिया है उन्नीस सौ उन्नीस के मांटेगू चेम्सफोर्ड सुधारों में 21 वर्ष से अधिक आयु की सभी महिलाओं के लिए मताधिकार की स्तुति की गई थी, तो ये तो गलत है। दूसरा है 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में विधानमंडल में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थानों का प्रावधान किया गया था, ये सही है। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन पूछा है उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है, तो केवल दो ही कथन इसमें सही है, जिसका राइट आंसर हो जाएगा बी, आठवां का बी। नौवां सारी नौवां क्वेश्चन है, नौवां का राइट आंसर बी हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं। इनमें से कौन सेक्रेटरी के रूप में हिंदू फीमेल कॉलेज से संबंध थे या थी जो बाद में बेथ्यून फीमेल स्कूल के नाम से जाना जाने लगा? ये क्वेश्चन है। दिया एनी बेसेंट, देवेंद्रनाथ टैगोर, ईश्वरचंद्र विद्यासागर या सरोजनी नायडू। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, ईश्वरचंद्र विद्यासागर।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आते हैं। भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो कौन सा इसमें सही है पूछा जा रहा है। हैदराबाद राज्य से आरकोट को निजामत का उदय हुआ, ये तो सही है। दूसरा ऑप्शन है विजयनगर साम्राज्य मैसूर राज्य का उदय हुआ, ये भी सही है। तीसरा रुहेलखंड राज्य का गठन अहमद शाह दुर्रानी द्वारा अधिकृत राज्य में से हुआ था, तो ये गलत है। यानी एक और दो ही इसमें पॉइंट जो है आपका सही है, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, ग्यारह का ए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पर। सत्रहवीं शताब्दी के पहले चतुर्थांश में निम्नलिखित में से कहाँ इंग्लिश इंडिया कंपनी का कारखाना के कारखाने स्थित था या थे? भरूच, तीकाकोल या त्रिचिलो त्रिचिनोपोली। और उपयुक्त में से कथन का प्रयोग करके आपको सही आंसर बताना है। इसमें था केवल भरूच में, इसका राइट आंसर ये हो जाएगा, केवल एक सही है इसमें। क्वेश्चन नंबर तेरह है, पुर्तगाली लेखक नुनीज के अनुसार विजयनगर साम्राज्य में महिलाएं निम्नलिखित में से किन क्षेत्रों में निपुण थी? कुश्ती में, ज्योतिष शास्त्र, लेखाकरण या भविष्यवाणी में। तो इसमें आपका देखिए कुश्ती में थी, हाँ ज्योतिष में नहीं थी ये, लेखाकरण में भी थी, भविष्यवाणी में भी थी। यानी एक, तीन और चार वाला ऑप्शन इसमें सही होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर चौदह पर आते हैं। आंध्र प्रदेश में मदनपल्ली के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन सही है इसमें पूछा जा रहा है। दिया है पिंगली वेंकैया द्वारा भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का डिजाइन, ये तो सही है, गलत है ये कथन। पत्ता पट्टाभी सीतारामैया ने यहाँ से आंध्र प्रदेश में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया, ये भी गलत है। सी ऑप्शन है रविन्द्रनाथ टैगोर ने यहाँ राष्ट्रगान का बांग्ला से अंग्रेजी अनुवाद किया था, यही वाला आपका ऑप्शन सही है। चौदह का सी राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, उपयुक्त में से कौन सा कथन आपका सही है? दिया है संत फ्रांसिस जेवियर जेसुइट संघ आर्डर के संस्थापक सदस्यों में से एक थे, तो ये सही है। दूसरा दिया है संत फ्रांसिस जेवियर की मृत्यु गोवा में हुई तथा यहाँ उन्हें समर्पित कर गिरजाघर है, तो ये तो ऑप्शन आपका जो है गलत है। तीसरा है गोवा में प्रतिवर्ष संत फ्रांसिस जेवियर के भोज का अनुष्ठान किया जाता है, ये सही है। यानी कि इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक और तीन, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह का सी। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।